प्रभु के नाम की बड़ाई हो। अय्यूब की पुस्तक में लिखा है कि प्रभु का नाम धन्य है। पतरस अपनी किताब में कहता है कि पहले तो हम पर दया न हुई थी, परंतु अब हम पर दया हुई है। आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि पतरस किस प्रकार की दया की बात कर रहा है। पतरस एक ऐसा व्यक्ति था जो प्रभु यीशु के साथ साढ़े तीन साल रहा था। बहुत अच्छे से जानता था कि यीशु ने उसके लिए क्रूस पे क्या किया है। वो जानता था कि उसके गहरे गुनाहों को उसने क्रूस पे क्षमा किया है, और वो ये भी जानता था कि उसका उद्धारकर्ता मुर्दों में से जिंदा हुआ है। उसके, उसकी पापों की क्षमा और उसका पुनरुत्थान, ये सब बातें वो देख के ये कहता है कि वो दया है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि एक अच्छी नौकरी और एक अच्छा बिजनेस ही परमेश्वर की दया है। आपको बताना चाहता हूं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो यीशु के पीछे नहीं चलते हैं, उनके पास भी बहुत पैसा है। अगर आप ये कहेंगे कि ये मुझ पे दया है, तो मेरे ख्याल से आपसे ज्यादा दया उनके ऊपर है। पतरस ये बात कलीसिया को समझाने की कोशिश कर रहा है। वो तुम्हारे लिए मारा गया, वो तुम्हारे लिए गाड़ा गया और वो मुर्दों में से जिंदा हुआ। हमारे बहुत सारे गहरे और गंदे पाप क्षमा किए गए। कहता है ये दया है। आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि विश्वास क्या होता है। आप में से जिनके पास भी पवित्र शास्त्र है, मेरे साथ खोलिए इब्रानियों की पत्री। मैं चाहता हूं कि आप अपने बाइबल के अंदर इस वचन को टिक कीजिए। इसका नंबर है इब्रानियों की पत्री दसवां अध्याय उसका अड़तीसवां वचन। इब्रानियों का लेखक एक ऐसी पत्री है, इब्रानियों की पत्री उन लोगों को लिखी गई थी, ऐसे लोग थे जो सताव की वजह से प्रभु यीशु मसीह को छोड़ रहे थे, और उनका और इब्रानी का लेखक उन्हें ये बात कहता है, उन्हें ये कहता है कि मेरा धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा और यदि वो पीछे हट जाए तो मेरा मन उससे खुश न होगा। ये बात वो इस प्रकार कहता है कि हम टलने वाले नहीं हैं कि नाश हो जाएं, पर हम विश्वास करने वालों में से हैं कि हम प्राणों को बचाएं। यीशु मसीह अपनी सेवकाई में बार-बार कहते थे कि जैसा तुम्हारा विश्वास है वैसा तुम्हारे लिए होगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस वचन में लिखा गया है कि परमेश्वर के लोग विश्वास से जिएंगे। यीशु मसीह समय विश्वास से चलते थे। पुराने नियम में अगर आप पढ़ोगे तो आपको एक वचन आपको बहुत बार दिखेगा, वो है व्यवस्था। लेकिन अगर आप नया नियम पढ़ोगे तो आपको एक शब्द बार-बार दिखाई देगा, वो है विश्वास। आप इस बात को देखेंगे कि यीशु ने व्यभिचार और हत्यारों से ज्यादा उनकी ताड़ना की जो उस पर विश्वास नहीं करते थे। मैं जानता हूं कि व्यभिचार करना और हत्या भी एक पाप है। मैं आपको बताना चाहता हूं, यीशु ने व्यभिचारी और हत्यारों से ज्यादा अविश्वास करने वालों को डांटा।